जय हिंद साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, आपने UP POLICE JAIL WARDEN और फायरमैन की आंसर की चेक कर ली होगी। अगर किसी स्टूडेंट्स के 140 मार्क्स भी बन रहे हों और 150 मार्क्स भी बन रहे हों तो वो स्टूडेंट निराश हो गए होंगे कि सर अब क्या होगा, मेरी तो इस पोस्ट में सिलेक्शन, इस वैकेंसी सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। सो आज की वीडियो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। आज की इस वीडियो में मैं फायरमैन की एक्सेप्टेड कट ऑफ जो जाने वाली है और Normalization कितने मार्क्स मिलेंगे, सो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा। मेरे यूट्यूब चैनल का एक ही लक्ष्य है और आपका भी एक ही लक्ष्य होना चाहिए, आपकी बारी नौकरी सरकारी। जब तक 2022 आए तब तक आप अपनी सरकारी नौकरी यानी आप अपनी यूनिफॉर्म यूपी पुलिस यूनिफॉर्म में हों। अगर आपने अभी तक मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो telegram channel को ज्वाइन जरूर कर लें, क्योंकि इसी telegram channel में आपको new vaccancy की अपडेट सबसे पहले और free mock test, railway mock test, police mock test, railway group D mock test और भी new vaccancy की अपडेट इस चैनल पे मिलती रहती है। आपको जैसे इस कैपिटल लेटर में, स्मॉल लेटर में दिया गया है, ऐसा ही आपको टेलीग्राम में सर्च करके आप उस ग्रुप को ज्वाइन हो जाइए और फ्री मॉक टेस्ट बिना बिना किसी कॉस्ट के आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो बढ़िया लागे ना तो लाइक करना मत भूलिएगा, और कोई दिल की बात है ना तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बोल दीजिएगा। और जो लोग चैनल पर पहली बार आ रहे हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यूपी पुलिस की new vaccancy की अपडेट और रिजल्ट की अपडेट सबसे पहले आपको इसी चैनल पे मिलेगी। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे UP police fireman cut off की सबसे सटीक जानकारी आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, जो UP police fireman cut off की सबसे सटीक जानकारी। यहाँ पे हम सबसे पहले वैकेंसी की बात कर लेते हैं कि किस पोस्ट में कितनी वैकेंसी यहाँ पे आपको दी गई है, जनरल कितनी, ओबीसी कितनी, जैसे कि आपकी स्क्रीन के ऊपर आ गई होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल वालों की 1034 पोस्ट यहाँ पे फायरमैन में मिलने वाली है, ओबीसी के लिए 557 पोस्ट, एससी के लिए 433 पोस्ट और एसटी के लिए 41 पोस्ट यहाँ पे फायरमैन को आप में मिलेंगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लें, सिर्फ फायरमैन की मैं बता रहा हूँ, जो कि ओनली मेल्स कैंडिडेट्स के लिए थी, उन्हीं की मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूँ। तो टोटल वैकेंसी यहाँ पे फायरमैन की 2065 यहाँ पे फायरमैन की वैकेंसी थी। यहाँ पे हम रिजल्ट डेट की बात कर लेते हैं कि रिजल्ट कब इसका रिलीज़ किया जाएगा। जैसा कि मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ, रिजल्ट डेट जो कि है 27 तारीख को पूरे पूरे चांसेस हैं। मैंने गूगल क्रोम में भी यही सर्च किया, आप भी गूगल क्रोम में UP police jail warden result search करते ही आपके पास ये लिख के आएगा कि 27 तारीख टेंटेटिव डेट ये यहाँ पे आपको दी गई है। और फिजिकल डेट आपको सेकेंड वीक में, फरवरी के सेकेंड वीक में फिजिकल आपका कराया जाएगा।
स्टूडेंट सर्वे अकॉर्डिंग फायरमैन के मार्क्स, किस स्टूडेंट के कितने मार्क्स बन रहे हैं। जिस स्टूडेंट ने मेरे पास कमेंट किए कि सर मेरे इतने मार्क्स बन रहे हैं, इतने मार्क्स बन रहे हैं, तो उसी सर्वे के आधारित मैंने ये कट ऑफ बताया हुआ है। ये स्टूडेंट्स के सर्वे के अकॉर्डिंग मार्क्स हैं, यानी किस स्टूडेंट के कितने मार्क्स बन रहे हैं जो you know UP police jail warden और फायरमैन के एग्जाम दिए थे। पाँच परसेंट ऐसे लोग हैं जिनके एक सौ पचासी से पचानवे के बीच में मार्क्स बन रहे हैं। पच्चीस परसेंट ऐसे लोग हैं जो एक सौ पचहत्तर से एक सौ तिरासी के बीच में मार्क्स बन रहे हैं। एक सौ साठ से एक सौ सत्तर के बीच में पैंतालीस परसेंट लोग हैं और डेढ़ सौ से एक सौ साठ के बीच में बीस परसेंट लोग हैं और एक सौ पैंतीस से अड़तालीस के बीच में भी ऐसे लोग हैं जिनके पाँच परसेंट मार्क्स बन रहे हैं। यहाँ हम बात कर लेते हैं कौन स्टूडेंट सेफ है, तो ये आप जान लीजिए जो एक सौ पचासी है वो तो नॉर्मली सेफ ही है और एक सौ पचहत्तर वाला भी बिल्कुल सेफ है, किसी भी तरीके से कहीं से बाहर नहीं हो सकता, और एक सौ साठ वाला और सत्तर वाला भी बिल्कुल सेफ है। अब डेंजर जोन इन दोनों के लिए स्टूडेंट्स के लिए है जिनके भी एक सौ पचास एक सौ साठ बनना है, इन्हीं के लिए ही है। बाकी ऊपर वाले जितने भी थे वो सब सोन सेफ जोन में हैं। सेफ जोन में कौन कौन लोग हैं और डेंजर जोन में कौन कौन लोग हैं मैं अभी वीडियो में बताऊंगा। सो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक करना मत भूलें। सबसे पहले हम Normalization मार्क्स की बात कर लेते हैं कि normalization marks UP police fireman में कितना कितना मिलने वाला है। तो यहाँ पे मिनिमम मार्क्स आप देख सकते हैं तीन से पाँच मार्क्स आपको मिनिमम सभी स्टूडेंट्स को मिलेगा ही मिलेगा, चाहे वो कैस किसी शिफ्ट का हो, चाहे वो बीस की फर्स्ट शिफ्ट का हो, चाहे बीस की सेकंड शिफ्ट का हो, चाहे बीस की फर्स्ट शिफ्ट का हो या बीस की सेकंड शिफ्ट का हो, सभी को तीन से पाँच नंबर तो मिलने ही वाले हैं। यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स दस से बारह नंबर आपको मिल सकते हैं। ये आपकी शिफ्ट के पेपर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका शिफ्ट का पेपर कैसा आया था, हार्ड आया था कि ईजी आया था। चलिए अब बात कर लेते हैं, अगर इतने नंबर बनना है तो बिल्कुल दौड़ चालू कर दीजिए। जितनी मैं कट ऑफ बताने जा रहा हूँ ये फायरमैन की कट ऑफ है। अगर इतने नंबर आपके बनना है तो बिना किसी बेचक के रनिंग चालू कर दीजिए, आपका हंड्रेड नहीं हंड्रेड वन परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि आप जानते हैं फरवरी में आपकी रनिंग होने वाली है, मात्र आपके पास बीस से पच्चीस दिन है। बीस से पच्चीस दिन में आपको चेस्ट भी बनाना है और आपको रनिंग भी पाँच किलोमीटर सीखनी है और करनी है। यहाँ पे सबसे पहले UP police fireman cut off with normalization के साथ मैं बताने जा रहा हूँ कि कितनी कट ऑफ जाएगी विथ Normalization के साथ, ये कट ऑफ मैं बताने जा रहा हूँ। यहाँ सबसे पहले ओनली मेल कैंडिडेट्स की वैकेंसी थी तो सिर्फ ओनली मेल कैंडिडेट्स के लिए ही ये है। यहाँ पे सबसे पहले जनरल की बात कर लेते हैं। जनरल की एक सौ छिहत्तर के तिरासी के बीच में जाएगी UP POLICE FIREMAN की कट ऑफ, ओबीसी की एक सौ सत्तर से पचहत्तर के बीच में, एससी की एक सौ पैंसठ से एक सौ उनहत्तर के बीच में और एसटी की एक सौ साठ से एक सौ चौंसठ के बीच में कट ऑफ जाने वाली है। इससे के बाहर एक भी कट ऑफ नहीं जाएगी। अगर किसी स्टूडेंट्स के इतने नंबर बन रहे हैं तो बिल्कुल रनिंग चालू कर दें।
अब बात आती है कि अगर किसी स्टूडेंट्स के 160 नंबर बन रहे हैं विदा Normalization के, तो 10 नंबर आप ऐड कर लीजिए तो आपके 170 बन जाएंगे। अगर वो कैंडिडेट्स ओबीसी का होगा तो वो क्वालिफाई कर जाएगा। अगर किसी स्टूडेंट्स के 165 बन रहे हैं तो वो अगर 5 नंबर भी अगर ऐड कर देता तब भी उसके 170 नंबर बन जाते, तब भी वो ओबीसी का अगर कैंडिडेट्स होगा तो क्वालिफाई कर जाएगा। वही चीज़ होती है कि 170 नंबर बन रहे हैं और अगर 5 नंबर भी ऐड कर दिया तो 175 नंबर बन गए, तो आप अगर जनरल कैटेगरी के होंगे तो भी आप क्वालिफाई कर जाएंगे। आप अपने जितने भी मार्क्स बन रहे हैं उसमें से 5 से 7 नंबर आप ऐड करके ही चलिए कि आपके उतने मार्क्स बन रहे हैं। आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं और आप किसे बिलोंग करते हैं आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो मैं आपको क्लियर बता दूंगा कि आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा कि नहीं बुलाया जाएगा। चलिए सेफ जोन और डेंजर जोन की बात कर लेते हैं, किस कौन-कौन लोग सेफ जोन में हैं, कौन-कौन लोग डेंजर जोन में हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 160 वाले, 165 वाले, 170 वाले और 175 वाले जो कि हैं वो सेफ जोन में हैं। और डेंजर जोन में कौन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं डेंजर जोन में 125 वाले, 135 वाले और 145 वाले और 155 वाले, इतने जिसके भी मार्क्स बन रहे हैं वो लोग डेंजर जोन में हैं, यानी कि इनका 50-50 चांसेस हैं सिलेक्शन होने के और सिलेक्शन ना होने के, क्योंकि इनका सिलेक्शन सिर्फ Normalization मार्क्स पे ही डिपेंड करने वाला है। और ये जितने भी लोग हैं ना, ये बिल्कुल बेहिचक रनिंग चालू कर दे। इससे अगर इतने मार्क्स बनना है ना, 160, 165 प्लस, 170 प्लस, 175 प्लस, इनका कंफर्म नहीं 101% आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और अगर आपने रनिंग निकाल दी ना तो UP POLICE की फायरमैन की वर्दी आपके कंधों पे होगी। यहाँ पे डेंजर जोन बता चुका हूँ, डेंजर जोन का सिलेक्शन। अगर आपके कोई भी डाउट है ना UP POLICE फिजिकल लेके, new vaccancy लेके, रिजल्ट को लेके, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं। आपको कितना मार्क्स बनना है, कितने मार्क्स आपने गेन किए हैं फायरमैन में, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो मैं आपको क्लियरली बता दूंगा कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। UP police new vacancy update को लेके और रिजल्ट को अपडेट के लेके अगर आप चाहते हैं new vaccancy अपडेट और रिजल्ट की अपडेट, तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसी ही new vaccancy की अपडेट, UP POLICE की new vaccancy की अपडेट सबसे पहले इसी चैनल पे मिलेगी। और वीडियो बढ़िया लगे हो ना तो लाइक करना मत भूलें। अगर जो लोग चैनल पहले बार विजिट कर रहे हैं ना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं new vaccancy के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।